नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आप सबको पता होगा कि वर्तमान सरकार नौकरी निकालने में, छात्रों को नौकरी देने में, वैकेंसी के प्रति उसका एक परसेंट भी रुझान ना हो, लेकिन नियम कानूनों के परिवर्तन में उसने इतना दिमाग लगा दिया है कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। यूजीसी पे बहुत बड़ा हमला हो रहा है, विश्वविद्यालयों में रोस्टर लागू किया जा रहा है, आरक्षण पे एकदम से सवालिया निशान खड़ा किया जा रहा है और उसी <clears throat> प्रक्रिया में एक कदम और इन्होंने ये कर दिया है, शोध को लेके इन्होंने कड़ाई कर दी है। अब जाहिर सी बात है कि शोध में चोरी जैसा कोई मामला होता नहीं है। कोई भी अगर किसी के भी विचारों को आप अपने हिसाब से अभिव्यक्त करते हैं तो वो चोरी नहीं है, उसी को क्रिएटिविटी बोलते हैं कि दूसरे के विचारों को समझकर उसे आप अपनी भाषा में अभिव्यक्त करें। तो अब आप इसको किस दृष्टिकोण से देखते हैं, आप सरकार की आलोचना करते हैं या प्रशंसा करते हैं, मैं उस विषय पर नहीं जाऊंगा। लेकिन अभी जो सूचना है, जिस सूचना के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है, वो आपको मैं प्रेषित कर दूं कि शोध में चोरी करने पर जा सकती है शिक्षकों की नौकरी, रद्द होगा छात्र छात्राओं का रजिस्ट्रेशन। यूजीसी ने नियम पारित किया है कि थीसिस में प्लेगरिज्म यानी साहित्यिक चोरी पाए जाने पर डिग्री मिल जाने की स्थिति में शिक्षकों को वेतन वृद्धि और नए छात्रों के सुपरविजन के अधिकार नहीं दिए जाएंगे। मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने रिसर्च पेपर में साहित्यिक चोरी पर विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के नए नियमों को मंजूरी दे दी है। और इस इन नए नियमों में है क्या कि कोई शोधार्थी रिसर्च में प्लेगरिज्म का मतलब साहित्यिक चोरी का दोषी पाया जाता है तो उसका पंजीकरण रद्द हो जाएगा। अगर आप शोध कर रहे हैं या शोध करने के विषय में भी सोच रहे हैं तो आप इन बातों को बहुत ध्यान से पढ़ लें, सुन लें। मंत्रालय ने यूजीसी अब मतलब उच्चतम शिक्षा संस्थानों में अकादमिक सत्यनिष्ठा और साहित्यिक चोरी की रोकथाम को प्रोत्साहन विनिमय 2018 को इस हफ्ते अधिसूचित कर दिया। यूजीसी ने इस साल मार्च में अपनी बैठक में नियमन को मंजूरी देते हुए प्लेगरिज्म के लिए दंड का प्रावधान किया है। टाइम्स ऑफ इंडिया ने खबर दी है कि ये चार लेवल की है, जहां जीरो लेवल पर किसी तरह की पेनल्टी नहीं है, जबकि लेवल तीन पर सबसे कड़ी सज़ा यानी रजिस्ट्रेशन रद्द किया जा सकता है। डिग्री मिल जाने की स्थिति में शोधार्थी को अपनी मैन्युस्क्रिप्ट वापस लेने को कहा जाएगा। लगातार दो वार्षिक इंक्रीमेंट का अधिकार नहीं दिया जाएगा और तीन साल के लिए किसी नए मास्टर्स, एमफिल, पीएचडी छात्र या स्कॉलर को सुपरवाइज करने की अनुमति नहीं मिल, मिलेगी। यानी दस प्रतिशत तक प्लेगरिज्म पर किसी दंड का प्रावधान नहीं है। अगर आप दस परसेंट की साहित्यिक चोरी करते हैं तब आपको कोई दंड नहीं दिया जाएगा, लेकिन दस परसेंट से चालीस परसेंट के बीच प्लेगरिज्म पाए जाने पर छः महीने के बीच संशोधित पत्र पेश करना होगा, संशोधित शोध पत्र देना होगा और 40 से 60 परसेंट समानताएँ मिलने पर एक साल के लिए संशोधित पेपर जमा करने से रोका जाएगा, यानी आपकी पीएचडी सबमिशन लेट होगा। इसके ऊपर मामले में पंजीकरण रद्द कर दिया जाएगा। इस नियम के तहत अध्यापकों के लिए भी दंड का प्रावधान किया गया है। उनके शोध में 10 प्रतिशत से 40 प्रतिशत समानता पर मैन्युस्क्रिप्ट वापस लेने को कहा जाएगा। इससे अधिक यानी 40 से 60 प्रतिशत समानता पर तीन वर्ष की अवधि के लिए पीएचडी छात्र का सुपरविजन करने से रोक दिया जाएगा और दो वार्षिक वेतन वृद्धि के अधिकार से भी वंचित किया जाएगा। मतलब अध्यापक और छात्र दोनों पे हमला होगा। साठ प्रतिशत से अधिक समानता पर उनके खिलाफ निलंबन या सेवा समाप्ति का भी कदम उठाया है। एनडीटीवी ने कहा कि छात्रों, फैकल्टी सदस्यों और शोधार्थियों को यूनिवर्सिटियों द्वारा प्रमाणित प्लेगरिज्म डिटेक्शन टूल को इस्तेमाल करने के लिए प्रशिक्षित किया जाएगा। जून महीने में पत्रकारों से बात हुई तो जावड़ेकर ने कहा कि किसी व्यक्ति की पीएचडी थीसिस को कोई दूसरा व्यक्ति अपनी थीसिस को पूरा करने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकता। आज जब इस तरह के मामले बढ़ रहे हैं, जो हमने टर्निटिन जैसे सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करके ऐसी थीसिस को चेक कर लेंगे। इससे पहले राज्यसभा में सत्यपाल सिंह, जो कि मानव संसाधन और विकास राज्य मंत्री हैं, उन्होंने बताया कि पिछले तीन साल में यूजीसी को इस तरह के पीएचडी में प्लेगरिज्म के तीन मामले मिले हैं। उन्होंने सदन में बताया कि इसमें पांडिचेरी विश्वविद्यालय के वीसी चंद्र कृष्णमूर्ति, वाराणसी के महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के रीडर अनिल कुमार उपाध्याय और लखनऊ के एपीजे टेक्निकल यूनिवर्सिटी के वीसी विनय कुमार पाठक का नाम है। तो दोस्तों, ये है साहित्यिक चोरी, जिसे थीसिस प्लेगरिज्म भी कहा जाता है। तो आप इस चीज़ को अच्छे से समझें और सावधानी बरतें, अपने दोस्तों को भी बताएँ। मेरा जो कंसर्न है, मेरी जो चिंता है, वो यही है कि जो भी छात्र फील्ड पे जाके सर्वे करेंगे, अपने भी प्रोजेक्ट के लिए अच्छे अच्छे जेन्युइन चीज़ें ले आएँगे, उनको उसके लिए धन और समय की भी तो ज़रूरत है। आप स्कॉलरशिप दीजिए, हर जो पीएचडी कर रहा है सभी छात्रों को स्कॉलरशिप आप दीजिए, तो वो उस पैसे से जाके जेन्युइन शोध करें। जब उनके पास, ये बताइए कौन नहीं पढ़ना चाहता, कौन नहीं मेहनत करना चाहता, लेकिन जब उसके पास संसाधनों का अभाव रहेगा तो वो कैसे कर पाएगा। आप मेरी बात से सहमत भी हो सकते हैं, असहमत भी, लेकिन ये जानकारी आपके लिए बहुत ज़रूरी थी। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।